हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, यदि आप इस चैनल पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो दोस्तों आइए देखते हैं आज हम उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC प्रारंभिक अर्हता परीक्षा PET का जो SOLVED PAPER है, जो कि परीक्षा तिथि 24/8/2021 का द्वितीय पाली का था, जिसका परीक्षा अवधि दो घंटा और पूर्णांक सौ मिनट और पूर्णांक सौ और प्रश्नों की संख्या भी सौ थी। ठीक है, तो इसको हम सॉल्व कराएंगे, लेकिन इसमें ग्राफ वाला समझा नहीं मिलता है, तो ग्राफ वाला बाद में हम इकट्ठा आपको करवा देंगे। ठीक है, ग्राफ वाले सात आठ क्वेश्चन जो हैं पिछले वाले ग्राफ के और इस वाले ग्राफ को एक, एक ही साथ में हम दे देंगे। ठीक है, तो आइए हम देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो यहाँ पे पहला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से किस क्रम में भारत आए? तो किस क्रम में आए हैं? पहले कौन आया था? टॉमस रो, फाहान, हेनसांग। तो आपको बताना है इसमें कौन सा आंसर होगा। तो यहाँ पे आंसर जो निकल के आ रहा है वो ऑप्शन सी है। ठीक है, क्योंकि पहले जो आया था वो आया था फाह्यान, फाह्यान के बाद आया था ह्वेनसांग, उसके बाद आया था टॉमस रो। ठीक है, तो ये आपका आंसर सी निकल के आ रहा है। और अगला प्रश्न है, सिराजुद्दौला किस युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुआ था? तो सिराजुद्दौला किस युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुआ था? तो ऑप्शन ए बक्सर, प्लासी, वांडीवास, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा आंसर आपका सही होगा। तो इसमें जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है। ठीक है, ऑप्शन बी प्लासी के युद्ध में, ठीक है, अंग्रेजों से ये पराजित हुआ था सिराजुद्दौला। ठीक है, आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इनमें से कौन हड़प नीति का कट्टर समर्थक था? Lord Wellesley, Lord Dalhousie, Lord Minto, Lord Hastings. तो बताइए कौन सा था? तो यहाँ पे जो है वो लॉर्ड डलहौजी था, वो हड़प नीति का कट्टर समर्थक था। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारतीय इतिहास में धन्वंतरी कौन थे? तो भारतीय इतिहास में धन्वंतरी कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रसिद्ध सेनापति चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक, हर्ष के समय के एक प्रसिद्ध नाटककार, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो धन्वंतरी थे जो चिकित्सक थे। ठीक है, चिकित्सक। तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक थे। ठीक है, आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक थे मेगस्थनीज, फाह्यान, ह्वेनसांग, इनमें से कोई नहीं। ये जरूरी है, देखो ये सब सारे क्वेश्चन आपको फिर से देखने को मिल सकते हैं, इसलिए इसको भी देखते जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो निकल के आ रहा है आंसर वो मेगस्थनीज है, ठीक है। मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक कौन थे? मेगस्थनीज थे। साइमन कमीशन किस वर्ष भारत में पहली बार आया था? तो साइमन कमीशन कब आया था? साइमन, तो सा सा और ता, ठीक है, साइमन, इसको आप उससे देखेंगे तो 28 में है, ठीक है, साइमन कमीशन 1928 में। तो सती, स से साइमन और सा से 30, मतलब 28 होता है तो 30 से पहले वाला हो जाएगा, ठीक है। तो 1928 आप याद रखिएगा, इसको दिमाग में बैठा लीजिए चाहे जैसे, 1928, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण स्वराज्य पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया? तो बताइए किस अधिवेशन में किया गया था? तो ये है ऑप्शन बी, लाहौर अधिवेशन में, ठीक है। पूर्ण स्वतंत्रता किसमें? लाहौर अधिवेशन में। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्न का मिलान के लिए इंडियन नेशनल आर्मी, तो लाला हरदयाल, गदर पार्टी, सुभाष चंद्र बोस कौन है, इसका हमें करना है, ठीक है। उसी हिसाब से ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो हमारा जो होगा वो बी ऑप्शन होगा, ठीक है। ऑप्शन बी जो होगा सही उत्तर होगा। अब इसमें देखिए ऑप्शन बी के हिसाब से ए का सेकंड, तो ए का हम सेकंड मिला देंगे ऐसे, देखिए। तो इंडियन नेशनल आर्मी के हो जाएंगे सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। गदर आर्मी के आपका लाला हरदयाल, ठीक है। मित्र मेला का, मित्र मेला के कौन है? वी डी सावरकर, ठीक है। और होम रूल लीग के एनी बेसेंट हैं, ठीक है। तो ये होगा आपका मिलान हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्न में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफ आंदोलन से जुड़े जुड़ने का विरोध किया? तो खान अब्दुल गफ्फार खान, फजलुल हक, मोहम्मद अली जिन्ना, अबुल कलाम आज़ाद। तो बताइए कौन सा होगा इसमें? तो इसका जो होगा मोहम्मद अली जिन्ना ने, ठीक है, इसका विरोध किया था। इनमें से कौन सा क्रांतिकारी संगठन काकोरी षड्यंत्र केस में शामिल था? गदर पार्टी, अनुशीलन समिति, Abhinav Bharat group, Hindustan Republican Association. तो यहाँ पे कौन सा आंसर होगा? यहाँ पे जो होगा आंसर वो ऑप्शन डी होगा, ठीक है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? गोदावरी, कृष्णा, गंगा, कावेरी। तो नागार्जुन बताइए, तो इसका देखिए अर्जुन, नाग अर्जुन, नाग अर्जुन मतलब कहाँ से? कृष्णा। इसको याद शॉर्ट ट्रिक जो होता है वो कृष्णा होते हैं, ठीक है। मतलब अर्जुन का सपोर्ट किसने किया था? तो कृष्ण ने किया था, तो उससे नागार्जुन कृष्णा नदी, ठीक है, ये आप याद करिएगा, नाग अर्जुन, ठीक है, नाग अर्जुन मतलब नागार्जुन, अर्जुन का सपोर्ट कृष्ण ने किया था, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई करने का किस वर्ष की गई? तो बताइए किस वर्ष की गई थी माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई कब की गई थी? तो ये होगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। भरतपुर में स्थित पक्षी अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान का नाम है भैंसरोड़गढ़ अभ्यारण्य, दर्रा अभ्यारण्य, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान या घाट प्रभा अभ्यारण्य। तो यहाँ पे बताइए कौन सा होगा इसमें? तो इसमें होगा केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत कहाँ है? तो भिलाई कहाँ है बताइए? दिल्ली, राजहरा, कोरबा, उमरिया, राजनांदगांव। तो बताइए, तो यहाँ पे जो होगा वो दिल्ली राजहरा। तो दिए गए दर्रों और उनके स्थानों का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? आपको बताना है कौन सा जोड़ा सही नहीं है, ठीक है। तो पहला क्या है? जोजिला और बुर्जिल जम्मू कश्मीर, बारा लापचाला और सिपली उत्तर प्रदेश, थागाला नीति पास और लिपुलेख ये हिमाचल प्रदेश, नाथुला और जलेपला ये सिक्किम। तो यहाँ पे देखना है कि कौन सा जोड़ा जो है वो सही नहीं है, ये हमको बताना है। तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो थर्ड होगा, ठीक है, मतलब इसमें थर्ड ऑप्शन होगा। पहला नहीं सही है, ठीक है, जोजिला और बुर्जिल जम्मू कश्मीर में नहीं है। दूसरा बारा लापचा और सिपलिकिला ये भी नहीं है। तीसरा थालगा नीति पास और लिपुलेख ये भी हिमाचल प्रदेश में नहीं। नाथुला और जलेपला ये सिक्किम में है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो प्रश्न है, किसके बढ़ने के फलस्वरूप निजी निवेश में वृद्धि की अधिक संभावना होगी? तो ऑप्शन हम बता रहे हैं आपको। तो यहाँ ऑप्शन जो है, ब्याज दर, शेयरों की कीमत, नई पूंजी पर अनुमानित अनुमानित प्राप्ति, व्यक्तिगत कर। तो बताइए कौन सा होगा इसमें? तो इसमें जो आंसर होगा वो नई पूंजी पर अनुमानित प्राप्ति होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली संस्था है? आरबीआई है, नीति आयोग, वित्त मंत्रालय, केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन है। बताइए आपको।
तो इसमें जो होता है उसका आकलन केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन करती है, ठीक है। भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन करती है। सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम क्या है? तो तृतीयक है, प्राथमिक है, द्वितीयक है या कृषि है? बताइए सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम क्या है? तो यहाँ पे तृतीयक है, ठीक है। सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम तृतीयक है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में कौन जाना जाता है? Balwant Rai Mehta, doctor Verghese Kurien, M S Swaminathan या नॉर्मन एडबर्ग? तो ये होते हैं श्वेत क्रांति के डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत में आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? तो यहाँ पे जो होगा वो पीवी नरसिम्हा राव थे, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रधानमंत्री कौन थे? पीवी नरसिम्हा राव थे, ठीक है। भारत के संविधान में इनमें से क्या राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है? तो क्या नहीं है? पुलिस, कानून और व्यवस्था, जेल, दंड प्रक्रिया संहिता। तो इसमें बताना है आपको कौन सा सम्मिलित नहीं है राज्य सूची में, ठीक है। तो राज्य सूची में दंड प्रक्रिया संहिता नहीं शामिल है, बाकी सब शामिल है। पुलिस शामिल है, कानून और व्यवस्था और जेल सारा, ठीक है। ये राज्य सूची का विषय है। निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है? तो बताइए कौन सा नहीं है? अर्धसंघीय संरचना, प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, शक्तियों का वितरण, लिखित संविधान और संविधान की सर्वोच्चता। तो यहाँ पे जो आंसर निकल के आ रहा है वो ऑप्शन बी है, ठीक है। ऑप्शन बी इज ए सही उत्तर है, प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्न में से क्या भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है? आर्थिक न्याय क्या प्रदान करता है बताइए? मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, उपरोक्त में से कोई नहीं।
तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो होते हैं, ठीक है, वो भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है। भारत को, भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय कौन प्रदान करता है? तो राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत, ठीक है, समझ में आ गया। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के आयोजन के लिए निर्देशित करता है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन देखिए, तो इसका ऑप्शन है अनुच्छेद 38, 40, 44 और 46। तो इसमें आंसर कौन सा होगा बताइए? तो इसमें जो होगा अनुच्छेद 40 होगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने रखा था? Balwant Rai Mehta committee, Ashok Mehta committee, royal commission, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार रखा था, कौन रखा था बताइए? तो ये रखा था बलवंत राय मेहता कमेटी, ठीक है, बलवंत राय मेहता कमेटी। अशोक मेहता कमेटी ने द्विस्तरीय रखा था, द्विस्तरीय, ठीक है। तो त्रिस्तरीय का किसको जाता है? बलवंत राय मेहता कमेटी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।